Hello student, Study Medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज का यह जो वीडियो है उत्तराखंड बीएससी नर्सिंग एग्जाम के रिगार्डिंग रहने वाला है। इसका 2024 में फॉर्म कब आएगा, इसके एग्ज़ाम कब तक होगी, इस एग्ज़ाम का कट ऑफ कितना जाता है, आपको कितना मार्क्स लाना पड़ेगा ताकि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में सीट आसानी से मिल जाए, इस एग्ज़ाम में किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन-कौन से subject से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसका सिलेबस क्या रहता है, इसका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहता है, इसे कौन-कौन भर सकते हैं, इसकी फॉर्म फीस क्या रहती है, सभी कुछ मैं बताने वाली हूँ। साथ में ये भी बताने वाली हूँ कि तैयारी को कैसे करना है ताकि कम से कम टाइम में पढ़ के आपका 100% सिलेक्शन हो पाए। मतलब सारा डाउट को आज क्लियर करने वाले हैं इसी वीडियो में। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले ये बता देते हैं कि इस फॉर्म को कौन-कौन से स्टूडेंट भर सकते हैं। तो वैसे स्टूडेंट जो ट्वेल्थ पास कर चुके हैं या इस साल ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिए हैं, वो सभी इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इस फॉर्म को भरने के लिए मिनिमम एज क्या होनी चाहिए, 17 इयर्स। अगर आप इस फॉर्म को भरते हो तो आपका एज 17 इयर्स होना चाहिए। जब ये फॉर्म निकलेगी तब तक आप इस फॉर्म को भर सकते हो। तो अब एक हर एक स्टूडेंट के मन में डाउट रहता है कि फॉर्म भरने के लिए ट्वेल्थ में आखिर कितना मार्क्स चाहिए। तो इस फॉर्म को भरने के लिए कोई स्टूडेंट फर्स्ट डिवीज़न हो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मिनिमम इसमें 45%, अगर आपका ट्वेल्थ में 45% मार्क्स है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो। और ट्वेल्थ में subject क्या होना चाहिए, PCB, subject PCB होना चाहिए ट्वेल्थ में, तो आप इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हो। ठीक है, फॉर्म को भरने के बाद एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होगी और वो एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, तो इस एग्ज़ाम में टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वो किसके subject से क्वेश्चन रहेगा, तो फिजिक्स, Chemistry, बायोलॉजी। फिजिक्स से 20 क्वेश्चन, Chemistry से 20 क्वेश्चन और बायोलॉजी से 20 क्वेश्चन। ये तीनों ही आपको 11 12 के लेवल का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जो आप 11 12 में पढ़े हैं वहीं से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगी। ये तो रहा 60, और बाकी का 40 में से इंग्लिश से 20 क्वेश्चन और मोस्ट इम्पोर्टेंट नर्सिंग एप्टीट्यूड से 20 क्वेश्चन रहेंगे। इंग्लिश में सबसे ज़्यादा ग्रामर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ग्रामर यानी आप थोड़ा बहुत ध्यान दोगे तो आप आसानी से निकाल सकते हो। और एक subject है आपका नया नर्सिंग एप्टीट्यूड, इसमें भी 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वो नर्सिंग एप्टीट्यूड, इसको आपको पढ़ना मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसे आप कहाँ से पढ़ोगे मैं आपको आगे बताने वाली हूँ।
ओके, तो अब बात करते हैं इसका एग्ज़ाम का टाइमिंग क्या रहेगा। तो यह जो एग्ज़ाम है पूरे दो घंटे की होती है, टोटल आपको दो घंटा दिया जाएगा इस एग्ज़ाम में। और आपको सही आंसर करने पर कितने नंबर मिलेंगे, तो ये जो एग्ज़ाम होता है टोटल हंड्रेड क्वेश्चन का होता है और हर एक क्वेश्चन पे आपको वन मार्क्स मिलेगा। सो हंड्रेड क्वेश्चन का एग्ज़ाम होता है, फुल मार्क्स भी इसका हंड्रेड ही रहता है। ओके, मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। अगर आप गलत भी करते हैं तो आपका मार्क्स नहीं कटेगा। तो आप कितने भी अटेम्प्ट कर लो, जितने अटेम्प्ट करोगे कोई दिक्कत नहीं है, गलत कर लो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, चूँकि आपका गलत करने से जो आपका नंबर है सही आंसर वाला उससे मार्क्स नहीं कटेगा। इसीलिए आप हंड्रेड में हंड्रेड अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, इस पेपर का लैंग्वेज क्या रहता है, तो इस पेपर का जो लैंग्वेज होता है वो बाइलिंगुअल होता है, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपका पेपर देखने को मिलेगा। तो अब इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए कितना नंबर लाना होगा ये जानना भी ज़रूरी है। तो इस एग्ज़ाम का जो कट ऑफ होता है वो ओवरऑल देखा जाए कट ऑफ इसका मिनिमम फिफ्टी परसेंट रहता है। ठीक है, मतलब हंड्रेड में से अगर आप फिफ्टी मार्क्स तो लाना ही पड़ेगा। अगर फिफ्टी प्लस लाते हो तो ही आपको गवर्नमेंट कॉलेज में सीट मिल पाएगी। फिफ्टी से कम वाले को बहुत ही कम चांस रहता है गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का। फिफ्टी से जो भी ज़्यादा लाते हैं उनको आराम से कॉलेज सीट मिल जाता है, गवर्नमेंट कॉलेज में सीट मिल जाता है। तो अब बात करते हैं कि इस फॉर्म को भरने की फ़ीस क्या रहता है। तो इस फॉर्म को भरने की जो फ़ी होती है वो कैटेगरी वाइज अलग-अलग रहती है। तो अगर आप you are, O B C या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको टू थाउजेंड रुपीज़ लगेंगे। और यदि आप एस सी या एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ चार्ज लगेंगे। ये फॉर्म फ़ी है, तो अब इस सभी स्टूडेंट को देना पड़ेगा। तो अब मैं आपको बता दूं कि इसमें टोटल सीट कितना रहता है। तो इस एग्ज़ाम में जो टोटल सीट होते हैं वो टू हंड्रेड फोर्टी फाइव रहता है। इसमें दो टाइप का सीट रहता है, एक स्टेट कोटा के थ्रू होता है और एक मैनेजमेंट कोटा के थ्रू होता है। दो अलग-अलग रहता है, फीस भी उसी के अकॉर्डिंग रहता है, जिस कोटा के थ्रू आपको सीट मिली है उसी के अकॉर्डिंग आपको फीस भी लगेगी। तो अब मैं आपको बता दूं कि ये फॉर्म जो है वो कब निकलेगा। तो दो हज़ार चौबीस में जो उत्तराखंड बीएससी नर्सिंग का फॉर्म है वो मार्च के लास्ट या अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आपको आपके वेबसाइट में देखने को मिल जाएगी। ओके, तो अब बात करते हैं इसका एग्ज़ाम डेट। तो इसका जो एग्ज़ाम है वो लगभग आपका मई में होगा। ये आपका मई में एग्ज़ाम होगा। मतलब फॉर्म निकलने के बाद आपको लगभग वन मंथ का ही टाइम मिलेगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो अगर आप सोच रहे हैं कि फॉर्म निकलने के बाद तैयारी करें, उसका वेट कर रहे हैं फॉर्म निकलने का, तो ऐसा बिल्कुल मत करना, क्योंकि इसमें पाँच से पाँच सब्जेक्ट आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी आपको गवर्नमेंट सीट मिल पाएगी। इसमें सीट भी लिमिटेड रहती है, ज़्यादा सीट नहीं रहता है, तो तैयारी आपको अभी से करना पड़ेगा, तब भी आपको सिलेक्शन मिल पाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज में सीट लेना है तो आप हमारे ऐप से ज्वाइन हो जाइए, इसमें आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है जिसका नाम है सफलता बैच। इसमें से आपको सभी सब्जेक्ट की तैयारी करवाई जा रही है, जिसमें Live Class है, Chapterwise note, weekly test, doubt session, practice है, सभी कुछ करवाया जा रहा है। ये मात्र आपको 599 एक साल तक आपको पढ़ाया जाएगा। इतना सस्ता में आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला है। इससे बाहर आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। इसके अलावा आपको हमारे ऐप में एक क्वेश्चन बैंक मिलेगा, 10,000 Objective Question का क्वेश्चन बैंक। इसमें आपके ऑल subject का क्वेश्चन रहेगा, Previous Year Question रहेगा, physics, chemistry, biology, English, nursing, aptitude सभी को इंक्लूड किया गया है। ओके, आपके एग्जाम में 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहाँ हमने 10,000 Objective Question का एक क्वेश्चन बैंक लाया है। तो क्या आपको लगता है कि इससे बाहर क्वेश्चन पूछा जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। ये क्वेश्चन बैंक एकमात्र फी के साथ आपको मिलेगी 199। ये हमारे ऐप में ही मिलेगा। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें। अगर आपको कोर्स को परचेज करने में कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप अदर नंबर से भी आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे पेमेंट करके इस क्वेश्चन बैंक को परचेज कर सकते हो। तो जल्द से जल्द जाइए सभी स्टूडेंट हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो आगे जैसे ही इस एग्जाम की रिगार्डिंग अगर कोई अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको इसी चैनल में वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।